नमस्कार, वंदे मातरम। मैं आपका भाई Deepak Raghav, holistic farming coach, trainer and consultant आपका स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल Holistic Farming पर। और आज का हमारा विषय है Pest Management, Pest Control कैसे करें और कीटनाशक जो नियंत्रण है उसको हम गहराई से समझेंगे, उसका सूक्ष्म अध्ययन करेंगे, ये क्या है और इसको कैसे समझें और कैसे आप इसका उपयोग करें। तो आज का जो लेक्चर है इसको स्टार्ट करने से पहले डॉक्टर सुरेंद्र दलाल, जिन्होंने कीटों के बारे में पूरे भारत को, पूरे विश्व को ज्ञान दिया, उनके चरण कमलों में मैं दंडवत प्रणाम करना चाहता हूँ। वो बेशक है नहीं मतलब इस पृथ्वी पर, लेकिन हमारे दिल में हमेशा रहेंगे। और दूसरे एक गुरु हैं दीपक सचदेव जी, जिनसे मैंने कीटों के ऊपर ज्ञान लिया है, तो जहाँ पे भी हैं वो आज वो भी इस धरती पे नहीं है, लेकिन जहाँ पर भी उनकी आत्मा है उनको मैं दंडवत प्रणाम करना चाहता हूँ, नमस्कार करना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि कीट प्रबंधन की बात इन दोनों के बिना हो ही नहीं सकती, क्योंकि इन दोनों ने इन दोनों ने इतना इसके ऊपर ज्ञान दिया है, इसको इतना बारीकी से अध्ययन किया है, तो इनसे जो ज्ञान लिया है मैंने, डॉक्टर सुरेंद्र दलाल और दीपक सचदेव जी, आज वही मैं आपके सामने रखूँगा। तो सबसे पहले प्रश्न आता है कि कीट क्या है और क्यों आता है। तो कीट जिस तरीके से कीट को कोई पेड़ कीट को बुलाता है, कीट कभी नहीं आता। जिस तरीके से डॉक्टर है, आप घर में रहते हैं, डॉक्टर कभी नहीं आ सकता, आप परमिशन देते हैं, आप फ़ोन करते हैं, आपका वात पित्त कफ इम्बैलेंस हो गया, आपको कोई बीमारी हो गई, आपने प्राकृतिक के विरुद्ध कोई आचरण किया, कोई अभी आपने गलत काम किया है ना, कोई आपसे मिस्टेक हुई, तो इसकी वजह से फिर क्या है, आप बीमार हुए और आपको डॉक्टर से को बुलाना पड़ा, आपकी इम्यूनिटी कम हुई तो आपको डॉक्टर को बुलाना पड़ा। ऐसे ही जब पेड़ के साथ कोई आ, मतलब समस्या होती है, कोई दिक्कत होती है, जब हम पेड़ों में अच्छी मतलब पेड़ों को सही तरीके से नहीं लगाते, उनका सही अरेंजमेंट नहीं करते, कोई प्लानिंग नहीं करते, है ना, तो फिर क्या है, पेड़ बीमार होता है तो फिर वो कीट को बुलाता है, या उसकी इम्यूनिटी कम है, कुछ कमी है और पेड़ कमज़ोर है हमारा, या तो हमने बीज लगाने में कोई गलती कर दी है, या किसी न किसी वजह से वो कमज़ोर हुआ है, तो फिर वो कीट को बुलाता है और कीट को बुलाता है और फिर ये सारे कीट आते हैं। तो हम क्या करें कि प्लानिंग को बहुत अच्छी तरीके से करें, कीट को समझें। तो फिर आज दूसरी बात है कि जो डॉक्टर सुरेंद्र दलाल ने कही है कि कीट को अगर आप मारेंगे तो कीट बढ़ेगा, कीट को मारना कोई एक समाधान नहीं है। क्या करें, आ, क्या ऐसा करें कि जो कीट ना आए। देखो कीट तो आएंगे ही, क्योंकि ये तो प्राकृतिक का नियम है, कीट आएंगे। हम क्या कर सकते हैं, एक अरेंजमेंट कर सकते हैं, उनके लिए रहने की व्यवस्था, उनके लिए खाने की व्यवस्था कर सकते हैं, उनके लिए एक स्पेशल अरेंजमेंट बना सकते हैं। और उनके लिए स्पेशल अरेंजमेंट बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, पीले फूल लगा सकते हैं, जिसमें गेंदा सूरजमुखी है। गेंदा सूरजमुखी आप तो ज़रूर लगाएँ, खेत में ज़रूर होना चाहिए और कीट नियंत्रण का सबसे बेस्ट तरीका है। दूसरा, खस लेमन ग्रास आप ज़रूर लगाएं, कीट नियंत्रण का सबसे मैंने इसको लगाया, बहुत अच्छे इसके परिणाम देखे। आपके खेत में, आपके फील्ड में तुलसी आवाज़ ज़रूर होनी चाहिए, आपके खेत में गिलोय ज़रूर होनी चाहिए और आपके घर में एक नीम का पेड़, आपका जो खेत है नीम का पेड़ होना चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें आपके खेत में हैं, आपके फील्ड में आपने प्लानिंग की है, तो मुझे लगता है कीट आपको परेशान नहीं करेंगे, ना ही आएंगे। और ऐसा क्या करें, अब मैं आपको पांच तरीके बताऊंगा जिसको अगर आप करते हैं और अपने जीवन में ध्यान रखते हैं तो आपको कीटों से कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। वो आपके मित्र हैं, वो आपके सहयोगी हैं, वो आपको आपकी फ़ायदा करेंगे और आपकी मतलब लाइफ में एक सपोर्टर बन जाएंगे। तो आपको पांच चीज़ें आपको अपनानी पड़ेगी। तो पहले क्या करेंगे, आच्छादन करेंगे। आच्छादन का होता है मतलब, मतलब होता है मल्चिंग। भूमि को कभी नग्न अवस्था में ना रखें। भूमि को जब नग्न अवस्था में रहते हैं तो मिट्टी कमज़ोर हो जाती है, कार्बन की मात्रा कम हो जाती है, नाइट्रोजन की मात्रा कम हो जाती है, भूमि बंजर हो जाती है, भूमि में पोषक तत्व खत्म हो जाते हैं। तो जब भूमि जो मिट्टी है जब वो कमज़ोर हो जाएगी तो सिंपल सी बात है, पेड़ कमज़ोर होगा तो कीट आएंगे। तो हम क्या करें, मिट्टी को सही करने के लिए आच्छादन करें, पहला नियम। दूसरी बात, कोई भी स्प्रे ना करें, स्प्रे करने से कीट बढ़ेगा। और दूसरी बात, अगर कोई भी स्प्रे कर रहे हैं तो ये चीज़ ध्यान में रखें कि केंचुए ना मरे। तो जैसे नीमास्त्र है, नीमास्त्र आप स्प्रे कर सकते हैं, उससे केंचुए को कोई आपत्ति नहीं है। तो कोई भी स्प्रे करने से पहले ये देख लें कि कहीं केंचुआ तो नहीं मर जाएगा। अगर केंचुआ को डिस्टर्बेंस हुई, केंचुआ मर गया, तो फिर आपको कीट बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ेंगे, क्योंकि मिट्टी कमज़ोर हो जाएगी, पोषक तत्व मिलेंगे नहीं, क्योंकि केंचुआ ही एक माध्यम था दोनों के पेड़ की जड़ों के बीच में और मिट्टी के बीच में। अगर हम उसको ही डैमेज कर देंगे हमारे स्प्रे से तो फिर कीट एक बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ेगा और उसका कोई भी समाधान नहीं है। क्यों ना आप पैंतीस पैंतीस स्प्रे करें। बहुत सारे लोगों से बात भी की है मैंने। तीसरी बात, पेड़ ज़रूर लगाएं अपने खेतों में। फेंसिंग जब करें तो पेड़ ज़रूर लगाएं, और हमने इसके ऊपर वीडियो बना रखी है कि पेड़ लगाएं। फिर दो स्टेप इसका चौथा है कि हम देसी देसी बीज लगाएं। हेयरलूम है हमारे, ओपन पोलिनेटेड सीड्स हैं, आप ये लगाएं। ये अगर आप नियम करते हैं तो आप इससे कीटों से बच सकते हैं। दूसरा एक प्राकृतिक का सच है, प्राकृतिक में कोई विरोध नहीं है, प्राकृतिक स्वयं स्वयं ही नियंत्रण करती है। और जैसे कि हवाओं का चलना, आप देखते होंगे मच्छर आते हैं, लेकिन जब तेज़ हवाएं चलती है तो मच्छर ख़त्म हो जाते हैं। इसका मतलब यह है कि प्राकृतिक स्वयं ही नियंत्रण करती है किसी भी चीज़ को जन्म लेने में और किसी भी चीज़ को समाप्त करने में। तो प्राकृतिक को हम समझें। अब तो आ, फिर उसके बाद मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि हमारे इस आ, मतलब खेतों में, फील्ड में, हमारी प्राकृतिक में जो डॉक्टर सुरेंद्र दलाल जी द्वारा पता पड़ा है कि एक सौ तिरसठ तरह के मांसाहारी कीट होते हैं और तैंतालीस तरह के शाकाहारी कीट होते हैं। और अगर हम इनका ज्ञान रखते हैं तो दोनों ही हमारे लिए फ़ायदेमंद है और दोनों की ज़रूरत है। इसके लिए डीप जो चर्चा है वो अगले पार्ट में करेंगे। अभी तक के लिए तो बस मैं यही बताना चाहूँगा, जो मैंने आपको चार पांच नियम बताए अगर वो आप करते हैं, और जो पेड़ जो मैंने आपको बताए पीले फूल लगाते हैं, और जो चीज़ें और बताई हैं कि ये अगर तुलसी है ये सब रखते हैं तो आपको कीट से कोई परेशानी नहीं होगी और ये आपके मित्र बनेंगे और आपकी फसल में सपोर्ट का सपोर्टर का काम करेंगे। नमस्कार, वंदे मातरम। मिलेंगे अगले वीडियो में। आप प्रश्न लिखें हमें।